Hello third standard, this is your work experience lecture and today we are going to learn chapter second clothing. इस लेसन में हम सीखने वाले हैं कपड़े के बारे में। 2.1 टेक्सटाइल प्रोडक्शन। तो अभी हम देखते हैं टेक्सटाइल प्रोडक्शन क्या होता है। A visit to a cotton farm. यहाँ पे कॉटन फार्म की विजिट दी है। Ishan had gone to his uncle's house during the winter vacation. तो एक ईशान नाम का लड़का है जो विंटर के छुट्टी में अपने अंकल के घर जाता है। His uncle had a cotton farm और उसके अंकल का कॉटन की खेती थी। One day early in the morning Ishan went to the cotton farm along with his uncle. एक दिन सुबह के समय में ईशान अपने अंकल के साथ कॉटन के खेती में जाता है। The field was full of white cotton ball and it look very wonderful. और वो कॉटन की जो खेती थी वो पूरी कॉटन से भरी हुई थी और वो बहुत ही सुंदर दिख रही थी। वाइट कलर के कॉटन हर जगह आए हुए थे, जैसे कि इस पिक्चर में दिखाए देखिए। He saw many people on the farm. They were carrying a sack on their back and were plucking the ripe cotton buds and putting them in it. और ईशान फार्म में बहुत सारे लोगों को देखता है। वो अपने बैक साइड पे एक बैग रखी थी उन्होंने लटकाई हुई, और जो पूरे तैयार हुआ हुआ कॉटन था वो निकाल रहे थे और पीछे के साइड में जो उन्होंने बैग लगाई थी उसमें वो डाल रहे थे। There was dew on the leaves so the cotton did not stick on them. Cotton पूरा तैयार हुआ था इसलिए कॉटन वो स्टिक वहाँ पे स्टिक नहीं हो रहा था, अच्छे से निकल रहा था। He plucked some cotton and put in a bag and carry it home. तो वो कुछ कॉटन निकलता है और उसके बैग में डाल के घर लेके आता है। When the school reopen after the vacation he took its to his school. Look teacher, I have brought some raw cotton, said Ishan. तो वो कॉटन ईशान लेके अपने साथ आता है और जब स्कूल ओपन होती है, स्कूल की छुट्टी ख़त्म होती है, तो वो वो कॉटन ईशान स्कूल में लेके जाता है और टीचर को दिखाता है। The teacher was very happy. She showed the cotton ball to all the students and explained to them how cloth is made from raw cotton. तो टीचर को बहुत अच्छा लगता है कि ईशान कॉटन लेके आए। तो टीचर कॉटन बॉल सभी बच्चों को दिखाते हैं और बताते हैं कि कैसे कॉटन से कपड़े बनाए जाते हैं।
Use of support spindle takali. Cotton is cleaned and spun into yarn. Then this yarn is spun into cloth. The yarn is spun by using a support spindle or takali. Spindle और टकाली क्या है हम देखते हैं। कॉटन क्या करते हैं, पहले क्लीन करते हैं और उसको यार्न में कन्वर्ट करते हैं उस और उस यार्न को यार्न को कपड़े में कन्वर्ट किया जाता है। यार्न मत यार्न बनाने के लिए स्पिंडल और तकाली जो होते हैं उसका हेल्प लिए जाते हैं, उसका सपोर्ट लेते हैं। कॉटन बॉल से यार्न मतलब जो थ्रेड है वो बनाई जाती है। सपोर्ट स्पिंडल, ये देखिए ये स्पिंडल है। This is a thin steel rod fitted with a metallic disc. ये स्पिंडल मतलब एक थिक एक स्टील की रॉड होती है पतली सी, और उसके ऊपर एक मेटालिक की मेटल की डिस्क होती है। देखिए इस पिक्चर में शो की है। The rod has notch at the top and pointed end at its bottom. और टॉप पे ऐसा नॉच होता है और एंड में एक पॉइंटेड पॉइंटेड करके नीडल जैसे पॉइंटेड पार्ट होता है। A lint roll is placed on the metallic disc. और ये देखिए ये लिंट रोल है, मतलब जो कॉटन लेते हैं हम उसका रोल है, वो क्या करते हैं मेटालिक डिस्क पे ऐसे रखा जाता है। The spindle is rotate and the lint roll is spun into long yarn. और उसके बाद ये स्पिंडल है ये रोटेट होती है और उसके उससे यार्न निकलता जाता है। देखिए ऐसे यार्न तैयार होता है। When the spindle is almost full, और जब ये स्पिंडल फुल भर जाती है यार्न से, तब क्या किया जाता है, the yarn is wound on a bigger board called a lapeta. The yarn is the woven into cloth which is the used of for various things like cloth, bed sheets, towel, blankets. देखिए इस लिंट रोल से पूरा यार्न तैयार होता है और ये डिस्क जो है फुल भर जाती है। उसके बाद वो यार्न निकालने के लिए, वो थ्रेड निकालने के लिए एक लपेटा होता है, उसके ऊपर वो लपेट दिया जाता है, इसलिए उसे लपेटा बोलते हैं। और उस उसके बाद उससे हम कपड़े बनाते हैं, जैसे कि जो हम शर्ट्स पहनते हैं, बेडशीट्स, टॉवेल्स, ब्लैंकेट, ये सब इससे बनाए जाते हैं।
Characteristic and use of cotton, khadi and synthetic cloth. अभी हम देखते हैं कॉटन के कैरेक्टरिस्टिक क्या है, क्लॉथ के कैरेक्टरिस्टिक क्या है और सिंथेटिक क्लॉथ, खड़ी क्लॉथ क्या होता है। The following chart show the characteristic and use of different type of cloth, namely cotton, khadi and synthetic. तो यहाँ पे हमें तीन टाइप के क्लॉथ दिखाए, कॉटन का, खड़ी का और synthetic cloth. Type of cloth first क्या है, कॉटन क्लॉथ, और उसका कैरेक्टरिस्टिक है it is porous and absorbent, hence absorb body sweat and moisture, it is strong and easy to wash. तो इसका कैरेक्टर क्या है, ये एब्जॉर्ब करता है। अगर हमें पसीना वगैरह आता है और हम कॉटन के कपड़े पहनते हैं तो वो एब्जॉर्ब करता है और ये हम अच्छे से इजीली वॉश कर सकते हैं और ये स्ट्रॉन्ग होते हैं। और इस गर्मी में अगर हम इसे पहनते हैं तो हमें ज़्यादा गर्मी नहीं होती है, इसलिए कॉटन के कपड़े हम ज़्यादातर गर्मी में पहनते हैं। यूज़ क्या है इसका, cotton cloth are excellent for the summer season. Example cloth, bedsheet, pillow, cover, towel it's. Cotton cloth गर्मी के सीज़न में यूज़ किए जाते हैं। उसके bedsheet, pillow cover, towels, shirts ये सब हम गर्मी में यूज़ करते हैं। Khadi cloth, it is cool in summer and warm in winter, it is environmental friendly. तो जो खड़ी का क्लॉथ है वो हम समर, समर में पहनते हैं तो हमें ठंड अच्छा लगता है, ठंडा महसूस होता है, और विंटर में पहनते हैं तो हमें गर्मी महसूस होती है। तो जैसे क्लाइमेट होते हैं उसके हिसाब से ये कपड़ा पहन के हमें लगता है। Khadi cloth are suitable in both summer and winter season. Example kurta, dhoti, उपरने, scarf, shirts, saris. तो खड़ी क्लॉथ हम समर विंटर कोई भी सीज़न में पहन सकते हैं, दोनों के लिए सूटेबल होता है। और खड़ी को, खड़ी के कपड़े से क्या कपड़े बनाते हैं, कुर्ता, धोती, उपरना, स्कार्फ, शर्ट, साड़ी ये सब बनाए जाते हैं। नेक्स्ट है synthetic cloth. It is made from synthetic fibre like a nylon, polyester it's. It is smooth, shiny and light weight. It is available in bright colour and does not wrinkle. Synthetic cloth are economical and easy to maintain. तो जो सिंथेटिक कपड़े होते हैं वो सिंथेटिक फाइबर से, नायलॉन से या फिर पॉलिस्टर से बनाए जाते हैं और वो स्मूथ होते हैं और उसकी शाइन ज़्यादा होती है और उसका जो वज़न है वो हल्के होते हैं, कपड़े हल्के होते हैं और उसके कलर भी ब्राइट रहते हैं और उसको ज़्यादा हमें आयरन करने की ज़रूरत नहीं होती है।
और वो सस्ते भी होते हैं और हम इजीली उसे मेंटेन भी कर सकते हैं, इसलिए हम सिंथेटिक क्लॉथ यूज़ करते हैं। Synthetic cloth are good to be worn in the rainy season. They are convenient to carry while traveling. Example shirt, trousers, sarees, all kind of dresses it's. तो सिंथेटिक क्लॉथ जो होते हैं वो हम रेनी सीज़न में ज़्यादातर पहनते हैं और वो हम अच्छे से लाइट वेट होते हैं, इसलिए हम इजीली वो हम कहीं भी घूमने जाते हैं तो ट्रैवलिंग के लिए वो लेके जा सकते हैं। और सिंथेटिक क्लॉथ से हम शर्ट बना सकते हैं, ट्राउज़र, साड़ीज़ और सभी प्रकार के ड्रेसेस हम बना के लेते हैं। तो ये तीन टाइप है क्लॉथ के, कॉटन क्लॉथ, खड़ी क्लॉथ और सिंथेटिक क्लॉथ। नेक्स्ट है visit to tailor shop. One day Ishan and his mother went to a tailor shop. His mother asked the tailor to stitch a pant and shirt for him. The tailor took Ishan's measurement with a measuring tape. तो एक दिन क्या होता है, ईशान और उसकी मम्मी टेलर के शॉप जाते हैं। आप भी आ, कपड़े लेते हैं स्कूल यूनिफॉर्म वगैरह, तो आप सिलाने के लिए टेलर के यहाँ जाते हैं ना, तो वैसे ही ईशान और उसकी मम्मी टेलर के यहाँ जाते हैं क्योंकि ईशान को एक शर्ट और पैंट सीनी थी। तो टेलर क्या करता है, ईशान का मेजरमेंट लेता है मेजरिंग टैप से, ताकि वो ईशान को परफेक्ट हो सके। Ishan wanted to see how the tailor stitched cloth, so he came back the next day to see the tailor's work. तो ईशान को देखना था कि टेलर कैसे कपड़े सिलते हैं, तो इसलिए नेक्स्ट डे ईशान फिर से आता है कि टेलर कैसे कपड़े बना सिलते हैं। The tailor kept the cloth on the measuring table. He opened the cloth and iron it. The tailor drew measurement on the cloth. तो टेलर क्या करते हैं, पहले कपड़ा ओपन करते हैं और उसके ऊपर मेजरिंग टैप रखते हैं और उसको मेजरमेंट लेता है। He used a ruler and chalk to draw the measurement. और रूलर और चॉक यूज़ करके मेजरमेंट लेते हैं, मतलब निशान बनाते हैं कपड़े पे कितना मेजरमेंट है। He cut the cloth with the scissor. और उसके बाद तो निशान बनाने के बाद वो सीजर से कपड़ा कट करते हैं। The tailor sat at his sewing machine, its work on electricity. और उसके बाद वो इलेक्ट्रिसिटी वाले चलने चलने उसके ऊपर चलने वाली मशीन पे बैठता है और टेलर मशीन स्टार्ट करता है। The stitching was done quickly. Electric machine से स्टिचिंग फास्ट हो जाती है। There was also hand sewing machine and a machine which work with the foot in the shop. और उसके टेलर के पास हैंड पे चलने वाली भी मशीन थी जो फुट के ऊपर चलती है। The tailor use matching thread to stitch the cloth. और टेलर मैचिंग स्टम हम जिस कलर के कपड़े लेते हैं उस कलर का थ्रेड यूज़ करते हैं कपड़े को स्टिचिंग करने के लिए। He mark the shirt for button and button hole. और शर्ट बनाने के लिए टेलर क्या करते हैं, जहाँ पे बटन लगाने हैं वहाँ पे मार्क करते हैं और वहाँ पे होल बनाते हैं। He made the button hole and another machine and stitch the button. He then iron the shirt and fold it and packed it properly and handed it to Ishan. और उसके बाद वहाँ पे मार्क जहाँ पे बनाए हुए वहाँ पे बटन लगाते हैं और स्टिच करते हैं। और उसके बाद शर्ट को आयरन करके उसको फोल्ड करके अच्छे से पैक करके ईशान के हाथ में देते हैं। तो ऐसे कपड़े सिलाई करते हैं। तो ऐसे ईशान का शर्ट और पैंट तैयार हुआ। तो इस लेसन में हमने क्या सीखा, कौन से टाइप के क्लॉथ होते हैं, कॉटन की खेती देखी, कॉटन का यान कैसे बनाते हैं, कपड़े कैसे सिलाते हैं, ये सब ही सब हमने इस लेसन में सीखा है। इसे ही टेक्सटाइल प्रोडक्शन बोलते हैं। तो आपको ये वीडियो अच्छे से देखना है और लेसन अच्छे से रीड करना है। यहाँ पे ये लेसन कंप्लीट होता है। Thank you.